हाँ जी मित्रों, तो सबसे पहले एक बार शुरू करते हैं revision of two topics that we covered. सबसे पहले आएगा sir audit of a club. Sir ये कौन सा क्लब है? तो हमने ये डिस्कस किया था, ये वो वाला क्लब नहीं जिसमें अपन पार्टी वार्टी करते हैं। This is like a club जहां पे जनरली आप जाके मेंबरशिप वगैरह लेते हो, गोल्फ वगैरह खेलते हो, ठीक है, वहां पे आप टेबल टेनिस खेलते हो, जिम का मजा उड़ाते हो। तो जनरली दिल्ली में जैसे जिम खाना क्लब है, रोशनारा क्लब है, उस तरह के क्लब्स की हम बात कर रहे हैं। तो इन क्लब्स में जनरली हमें क्या करना है, एज अ ऑडिटर सबसे पहले इनकी कमाई देखनी है। तो इनमें कमाई का स्ट्रक्चर क्या रहता है, तो मैंने कहा थ्री लेयर स्ट्रक्चर रहता है। सबसे पहले तो आपको एक क्लब की मेंबरशिप लेनी होती है, उसको कहते हैं एंट्रेंस फीस या मेंबरशिप फीस। हर साल आपको सब्सक्रिप्शन पे करनी होती है, उसको कहते हैं सब्सक्रिप्शन फीस, ताकि आपकी मेंबरशिप एक्टिव रहे। एंड लास्ट होती है वेरिएबल फीस। वेरिएबल फीस का मतलब है जब आप मजे लोगे तो उसकी फीस देनी है। मजे लोगे मतलब आपने कुछ खाना खाया तो उसकी फीस, आपने कुछ पिया उसकी फीस, पानी की बात कर रहा हूं या फ्रूट जूस की बात कर रहा हूं, ठीक है। या इसके अलावा आपने कुछ गेम्स खेली, आपने वहां पे जाके टेबल टेनिस खेला, बैडमिंटन खेला, लॉन टेनिस खेला, कोई या जिमिंग करी, तो उसकी आपको फीस अलग से देनी पड़ती है। तो 3 लेयर फीस होती है। तो एज अ ऑडिटर सबसे पहले हम एंट्रेंस फीस चेक करेंगे। अब अगर किसी बंदे ने एंट्रेंस फीस दी है तो उसको रसीद भी मिलेगी, उसको ये लोग कहते हैं काउंटर फॉइल। तो आपने एंट्रेंस फीस देखनी है विद the member की एप्लीकेशन, काउंटर फॉइल, एंड साथ ही साथ उसकी जो मेंबरशिप अप्रूव होती है तो मैनेजिंग कमेटी उसकी मीटिंग करती है, तो उसके मिनट्स देख लेना, ठीक है सर। अब आते हैं इजी इजी पॉइंट सब्सक्रिप्शन वाले। जब भी कोई बंदा सब्सक्रिप्शन देगा अगेन उसको काउंटर फॉइल मिलेगी, तो आप काउंटर फॉइल देख लेना। प्लस उसकी सब्सक्रिप्शन कितनी ड्यू बनती है वो आप रजिस्टर से देख सकते हो, मेंबर्स के रजिस्टर में लिखा होगा। और आप देख लेना कितनी ड्यू थी, कितनी रिसीव हुई, क्योंकि जो रिसीव नहीं हुई वो अगले पॉइंट में आएगी, उसको कहते हैं अरियर्स ऑफ सब्सक्रिप्शन। तो ये सारी बातें आपने बचपन में जब एनजीओ के अकाउंट्स बनाए, नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के अकाउंट्स बनाए, तो ये कैलकुलेशन आप करते रहते थे, subscription, arrears of subscription, advance subscription. तो यही बातें एज अ ऑडिटर आपने चेक करके चलनी है। अब सर अगला पॉइंट क्या कहता है, ये कहता है कि जो भी ये मेंबर्स की रजिस्टर में कैलकुलेशन है ये एक्यूरेट होनी चाहिए, there should be arithmetical accuracy. और अगर किसी से सब्सक्रिप्शन रिसीव नहीं हो सकती तो सर उसको बैड डेट बना देंगे। मैंने कहा तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, बट ये कुछ अजीब सा लिखते हैं। ये कहते हैं आप देखो स्टेप्स फॉर रिकवरी, एंड साथ ही साथ अगर पैसा रिकवर नहीं हो सकता तो आप उसको Audit रिपोर्ट में मेंशन करके चलोगे। क्या ये बेसिक पॉइंट क्लियर है? हाँ सर। फिर मैंने कहा था कि इसमें प्राइसिंग वगैरह देख लेना, ये जो नॉर्मल वेरिएबल फीस होती है, तो अगर किसी ने फूड्स लिया, बेवरेजेस लिया या उसने कुछ सर्विसेज अवेल करी, तो जो भी प्राइसिंग करी गई है वो एकदम प्रॉपरली करी गई है for the special services, foods and drinks, ठीक है सर। फिर ये जो बाद वाले पॉइंट्स हैं इनको बस रीड करके चलना था। मेंबर अकाउंट्स को आप उन्हीं अमाउंट से डेबिट करोगे जो उन्होंने सर्विसेज अवेल करी है। फिर परचेजेस में क्या था, जो भी आपने स्पोर्ट्स आइटम्स खरीदे, कोई टेबल टेनिस का रैकेट खरीदा, कोई टेबल टेनिस की बॉल्स खरीदी, कोई और बाकी आपने परचेज करे आइटम्स, ठीक है, या फूड आइटम्स कुछ परचेज करे, तो वो जो भी परचेजेस है जो भी सेल्स है वो आपकी इन्वेंट्री रजिस्टर और आपका ट्रेडिंग अकाउंट उसका बन जाएगा, ठीक है सर। इसी तरह आपने as a auditor inventory check करने की, जो भी इन्वेंट्री है स्पोर्ट्स आइटम्स की, फूड आइटम्स की, उसको आप इन्वेंट्री रजिस्टर से चेक कर सकते हो और जरूरत पड़े तो थोड़ा फिजिकली वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है सर। फिर आते हैं इन्वेस्टमेंट्स और मैनेजमेंट की पावर। इन्वेस्टमेंट मतलब अगर क्लब के पास थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा पड़ा है, उसको लगता है कि मुझे भी म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए क्योंकि म्यूचुअल फंड सही है, तो वो क्या कर सकता है, किसी कंपनी के शेयर्स में, किसी कंपनी के बॉन्ड्स डिबेंचर्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो एज अ ऑडिटर आप देख लेना उनकी वैल्यूएशन ठीक है, करंट वैल्यू पे बैलेंस शीट में दिखाए, तो बेसिक सी बात है, आपको ऑलरेडी आती थी। मैनेजमेंट की पावर का क्या मतलब है, क्लब के अंदर जो सबसे ऊपर मैनेजमेंट रहती है उसको क्या कहते हैं, सीईओ नहीं, सेक्रेटरी। आत्माराम तुकाराम बीड़े एक मेवा सेक्रेटरी के। बच्चे ने बोला कि सर उसकी फील आ रही है, तो मैंने कहा आपने सेक्रेटरी की फाइनेंशियल पावर्स देखनी है। अगर उसने फाइनेंशियल पावर के आगे जाके कोई डिसीजन लिया तो क्या वो मैनेजमेंट कमेटी ने अप्रूव किया थी कि नहीं, तो managing committee is just like the board of director, ठीक है सर। फिर अपन चले सिनेमा हॉल। अच्छा, सिनेमा हॉल में आईसीआई जो जनरली क्वेश्चन पूछता है वो कहता है as a auditor how you will verify the receipt from the sale of tickets. तो जो भी सिनेमा ने टिकट्स वगैरह बेची तो उसके लिए क्या देखोगे, मैंने कहा इंटरनल कंट्रोल देखेंगे। इंटरनल कंट्रोल कहता है कि सिनेमा में एंट्री नहीं होती जब तक वो टिकट चेक नहीं करते। तो पहले आपने ये देखना है entrance is allowed only through printed tickets. तो आज की डेट में तो क्यूआर कोड दिखाओ अंदर घुस जाओ, बट अब ये कह रहा है, ये लोग थोड़े आउटडेटेड है, तो ये कहते हैं प्रिंटेड टिकट चेक करेंगे। अब ये जो टिकट है ये सीरियली नंबर्ड होनी चाहिए। अगर आपके एक शो में डिफरेंट क्लास ऑफ टिकट है, कोई गोल्ड क्लास है, कोई डायमंड क्लास है, कोई नॉर्मल क्लास है, तो वो भी सीरियली नंबर्ड होनी चाहिए, ठीक है सर। फिर ये कहता है एडवांस बुकिंग की जो टिकट है उनकी नंबरिंग अलग हो सकती है, एंड लास्ट में जो भी टिकट्स बच गई हैं उसको आप रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर की कस्टडी में रखो। तो पहले internal controls about the tickets, ठीक है सर। फिर आपने चलना है क्रोनोलॉजी में। क्रोनोलॉजी में कैसे चलना है कि हम कैसे चेक करें जितनी टिकट सेल हुई उतना पैसा आ गया। तो ये कहता है आप स्टेटमेंट बनाओ ऑफ the ticket sold, उसको कंपेयर करो विद the cash collected. हो सकता है कैश कम कलेक्ट हुई हो, टिकट ज्यादा बिकी हो। सर ऐसा कैसे हो सकता है, कुछ फ्री में बिक गई, तो उनको कहते हैं फ्री पासेस। तो जब भी फ्री पासेस होते हैं तो उसमें आपने चेक करना है क्या वो ऑथोराइज थे, ऐसे ही तो नहीं किसी को फ्री पासेस बांट दिए मार्केट में, नहीं सर, तो उसकी ऑथोराइजेशन चेक करनी है। अब इसी का उल्टा पॉइंट लास्ट पॉइंट था, यहां आप टिकट्स को कंपेयर करते हो with the cash collected. Last point कहते हैं कैश बुक को कंपेयर करो विद the tickets issued, ठीक है। तो दोनों उल्टे पुल्टे पॉइंट है। एंड बीच में एक पॉइंट रह गया सर, कौन सा, एंटरटेनमेंट टैक्स। तो पिक्चर है सिर्फ तीन चीजों से चलती है, एंटरटेनमेंट, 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 पर उस पर टैक्स लगता है। तो जो एंटरटेनमेंट टैक्स है वो क्या, वो कलेक्ट होके गवर्नमेंट को जमा कराया गया, तो उसके लिए आप टैक्स रिटर्न्स वगैरह देख सकते हो। Then we discussed about few other points. इसमें कुछ अलग इनकम्स और खर्चों की बात कर रखी है, तो पहले दो इनकम्स की बात कर लेते हैं। दो अलग इनकम क्या होती है, तो जो भी कोई पिक्चर चलती है तो उसके पहले आपके एडवर्टीजमेंट्स आती हैं, आगे आने वाली पिक्चर्स के ट्रेलर्स आते हैं, तो वो जो भी एडवर्टीजमेंट आती है, जैसे गुटका मुकेश हो गया या और कोई एडवर्टीजमेंट हो गई, भारत की मिट्टी से भारत की टाइलें बनाते हैं, ठीक है, उसके बाद वो जेके सीमेंट की एड आती है, सर बड़े एड आती है, तो ये सब एड से भी होटल कह रहा हूं, सिनेमा की कमाई होती है। तो ये कहता है charges collected from the advertisement slides and shorts, तो उनको आप एग्रीमेंट से कंपेयर कर लेना, ठीक है सर। दूसरी कमाई कहां से होती है? जो आप पॉपकॉर्न खाते हो, जो आप पॉपकॉर्न खाते हो और दूसरे को खिलाते हो, वो पॉपकॉर्न से भी क्या सिनेमा कमाई करता है? हाँ। तो ये कहता है जो भी कलेक्शन है in the share of restaurant income, तो वो या तो फिक्स्ड अमाउंट हो सकती है या एक परसेंटेज बेसिस पे हो सकती है, वो भी आप चेक कर सकते हो, ठीक है सर। फिर बात करते हैं खर्चों की। एक तो हो गई दूसरे की एडवर्टाइजमेंट दिखाना, वो इनकम है, बट क्या जो सिनेमा है वो खुद अपनी एडवर्टीजमेंट भी करता है? हाँ सर। क्या उसमें भी रिपेयर एंड मेंटेनेंस होता है? हाँ सर। तो ये कहता है जो खुद की एडवर्टीजमेंट करी वो खर्चा है, जो खुद का रिपेयर एंड मेंटेनेंस करा वो खर्चा है, उसको कैपिटलाइज मत कर देना, this should not be capitalised, ठीक है सर। इसी तरह आपके और क्या क्या खर्चे होते हैं, मैंने कहा और खर्चे होते हैं जो आप फिल्म दिखाते हो, तो फिल्म दिखाने के लिए डिस्ट्रीब्यूटर को पैसे देने होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे दिखानी है पठान, मुझे दिखानी है टाइगर 3, तो डिस्ट्रीब्यूटर कौन है? यशराज फिल्म, उसको पैसा जाता है, ठीक है सर, मजा आ गया। इसी तरह अगर मुझे दिखानी है मान लो कोई और पिक्चर, और फेमस डिस्ट्रीब्यूटर कौन है, मैं बताता हूं आपको, दिखानी है रॉकी रानी की प्रेम कहानी, तो इसका डिस्ट्रीब्यूटर कौन है? धर्मा प्रोडक्शन, यानी करण जौहर, तो करण जौहर को पैसा जाएगा। तो ये कहता है कि जो भी फिल्म के हायर चार्जेस है वो डिस्ट्रीब्यूटर को पैसे देने पड़ते हैं। एंड लास्ट में कहता है अगर डिस्ट्रीब्यूटर को आपने कुछ एडवांस पेमेंट कर रखा है और उसका कुछ अनएडजस्टेड बैलेंस है तो चेक कर लेना, वो गुड और रिकवरेबल है, उसका कोई प्रोविजन बनाने की जरूरत तो नहीं है। यहां आपके सारे के सारे पॉइंट्स कवर हो जाते हैं। सो I hope दोनों के दोनों पॉइंट्स क्लियर है, सिनेमा भी और क्लब भी, दोनों important exam point of view से, तो इनको अच्छे से करके चलना।